2024 में हम Aadhar card को किस तरीके से डाउनलोड कर सकते हैं, वो भी कंप्यूटर की मदद से। अगर आप ये जानना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए ही है। इस वीडियो में हम जानेंगे कि कंप्यूटर से हम अपने Aadhar card को किस तरीके से डाउनलोड कर सकते हैं, अपना करना चाहें या किसी का भी। तो इसके लिए जो है हमें अपने गूगल क्रोम को यहाँ पर खोल लेना है और यहाँ पर हम जो है सर्च करेंगे U I D A I. इस वेबसाइट का लिंक जो है आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, वहाँ से आके आप यहाँ पर देख सकते हैं। हम इस फर्स्ट वाले लिंक को जो है ओपन करेंगे तो हम इस पर जो है क्लिक कर देंगे, then थोड़ा सा वेट करेंगे। यहाँ पर ये हमें इस तरीके से पूछता है कि हम किस लैंग्वेज में जो है अपनी वेबसाइट को यूज करना चाहते हैं। तो मैं जो है यहाँ पर इंग्लिश को सिलेक्ट कर लेता हूँ क्योंकि हम इंग्लिश में इसे चलाना चाहते हैं। आप चाहें तो hindi भी सिलेक्ट कर सकते हैं, आप अपने हिसाब से देख लीजिए। फिर इसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं हम इसे जो है थोड़ा सा ऊपर की तरफ जो है स्क्रॉल करेंगे। यहाँ पर यह ऑफिशियल वेबसाइट है यू I D I का। इसमें जो है हमें एक ऑप्शन मिलता है गेट आधार, तो आपके इसी के सेक्शन पर आना है और यहाँ पर तीसरे नंबर पर डाउनलोड आधार का एक ऑप्शन मिलता है। इस पर जो है हम क्लिक करेंगे। इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो हमारे सामने इस तरीके का पेज आ जाता है। तो यहाँ पर देख सकते हैं आप इस यहाँ से जो है अपना आधार नंबर डाल के अपना Aadhar card download कर सकते हैं, तीन माध्यम से डाउनलोड कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर जो है कैप्चा शो नहीं हो रहा है। अगर कैप्चा शो नहीं हो रहा है तो आपको यहाँ पर रिफ्रेश कर देना है ताकि आपके इसमें कैप्चा शो होने लगे। वो कैप्चा डालने बिना आप Aadhar card को डाउनलोड नहीं कर पाएंगे। Aadhar card download करने के लिए तीन माध्यम से कर सकते हैं, Aadhaar number, enrolment ID, virtual ID. तो सभी के पास जो है मोशनली Aadhar card जो Aadhar card का नंबर जो है होता ही है। तो हम यहाँ पर Aadhar card का नंबर डाल देंगे। इसके बाद इस कैप्चा को जो है यहाँ पर सेम ही फिल करेंगे। इसके बाद यहाँ पर हम जो है सेंड ओटीपी के बटन पर क्लिक करेंगे। फिर Aadhar card से जो भी मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है उस पर जो है छः अंकों का वन टाइम पासवर्ड मतलब ओटीपी चला जाता है। उस ओटीपी को जो है हम यहाँ पर फिल कर देंगे। जैसे ही ओटीपी फिल करेंगे तो इसके बाद जो है हमें वेरीफाई एंड डाउनलोड आधार, इस पर जो है वेरीफाई एंड डाउनलोड पर क्लिक करेंगे तो हमारा Aadhar card देख सकते हैं कि राइट साइड ऊपर की तरफ जो है डाउनलोड होके आ चुका है। हम इसे जो है ओपन करेंगे तो यहाँ पर हमसे पासवर्ड मांगता है। पासवर्ड एग्जाम्पल के तौर पर मैंने यहाँ पर बता दिया है। जिस भी व्यक्ति का हम Aadhar card download कर रहे हैं उसके नाम के फोर लेटर कैपिटल में डालना है, मतलब बड़े लेटर में, और उसका जो भी डेट ऑफ बर्थ का सन है वो एक साथ मिला के बिना स्पेस के डालना है। मैंने दो तरीके से एग्जांपल यहाँ पर आप देख पा रहे हैं मैंने दिया है, तो ऐसे ही आप डाल लीजिए जिसका भी आपने डाउनलोड किया है। इतना करके एंटर कर दीजिए। देख सकते हैं हमारा जो Aadhar card है इस तरीके से अनलॉक हो जाता है। अब इसे चाहें तो प्रिंट कर सकते हैं और कहीं भी यूज कर सकते हैं।